हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel hashtag creative arti porwal में। दोस्तों, आज का वीडियो JEE स्टूडेंट्स के लिए बेहद खास होने वाला है। आज के वीडियो में आपको JEE Mains और JEE Advance की न्यू एग्जाम डेट के बारे में लेटेस्ट अपडेट मिलेगा। तो दोस्तों, पूरा वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या नए हैं मेरे चैनल पर तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों, आपको बता दूं दोस्तों, जैसा कि मालूम है CBSE presented two option on Sunday first to hold exams from first August in 19 subjects with marking in minor subjects done on the basis of performance in the exams taken, and second to conduct the exams in two phases, 15 July to 1st August and, uh, 5 August to 26th August, with states having the option to choose from the two windows depending on the COVID situation. Then in case CBSE goes for the second option to hold board exams in two phases, the deferred April round of JEE main is either likely to be held in the second week of July, as the first phase of the CBSE exam is likely to commence from 15 July, or in the first week of August. In case the May round of the engineering entrance test may be even be pushed to the first or second week of September, the source said. तो सोर्सों के मुताबिक दोस्तों ये पता चला है कि JEE जो मेंस का अप्रैल, अ, सेशन का एग्जाम है वो अगस्त में और जो जुलाई में, और जो मेंस का मई का एग्जाम है वो सितंबर में या अगस्त में कंडक्ट कराया जा सकता है। ये डिपेंड करता है सीबीएसई के एग्जाम के जो टू राउंड्स हैं ट्वेल्थ के उन पर। और admissions to IIT, National Institutes of Technology and other centrally funded technical institutes are set to get affected. IIT will be able to conduct the JEE Advanced only after the JEE Main is completed. जब JEE Main का एग्जाम हो जाएगा उसके बाद ही JEE Advanced का एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, which as per the present scenario is likely to be held in first week of September. तो इस तरह से लाइन से आप समझ लीजिए JEE Mains का जो एग्जाम है वो जुलाई और अगस्त में कंडक्ट कराया जाएगा और JEE Advanced का सितंबर में। तो ये अपडेट आ चुका है दोस्तों। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा और हर लेटेस्ट अपडेट के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहिए। जैसे ही एग्जाम की एग्जैक्ट डेट आती है तुरंत आपको मेरे चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। Thank you.